Afghanistan में Taliban की वापसी से जहां Afghanistan में अफरा तफरी है और लोग Afghanistan छोड़ना चाहते हैं, तो वहीं वो अफगानी रेफ्यूजी जो लंबे समय से Delhi में रह रहे हैं, भारत में रह रहे हैं, वो भी परेशान हैं। और उनकी एक परेशानी की वजह यह भी है कि लंबे समय से भारत में रहने के बावजूद उन्हें भारत की नागरिकता नहीं मिली है और जाहिर है इसकी वजह से काफ़ी परेशानी हो रही है। और इस वक्त Delhi में Canada एम्बेसी के बाहर अफगान मूल के लोग जो रिफ्यूजी के तौर पर भारत में रह रहे हैं, Delhi में रह रहे हैं, वो प्रदर्शन करने के लिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं और डिमांड करने के लिए इकट्ठे हुए हैं कि Canada इन लोगों को वीज़ा दे। मैम, हम जानते हैं आप लोग अफगानी रेफ्यूजी हैं, हम चाहेंगे कि आप कैमरे पे बताएं कि आप लोग कौन हैं और कब से Delhi में रह रहे हैं, भारत में रह रहे हैं आप लोग, और यहाँ Canada एम्बेसी पे आप लोग क्यों इकट्ठे हुए हैं?
सर, हम अफ़गानी है, Afghan refugee 15 इयर्स हो गए यहाँ पे रिफ्यूजी, एज अ रिफ्यूजी यहाँ पे रहते हैं। प्रॉब्लम हमें आज हमारा बेसिक प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर हम एम्बेसी, Canada एम्बेसी के सामने इकट्ठे इसलिए हो रहे हैं कि Afghanistan का हालात आप लोग को पता है कि क्या हालात क्या गुजर रहा है, वहाँ पे Taliban आ चुकी है। जो Afghan refugee अब यूएनएचसीआर से कोई हेल्प नहीं मिलती। इनफैक्ट जो अभी भी अफ़गान आ रहे हैं, केस डाल रहा है यूएनएचसीआर ऑफिस में, केस रिजेक्ट हो रहा है। पाँच साल छः साल अफ़गानी अभी यहाँ पे देखोगे पाँच छः साल अफ़गानियों को बिठा के रिजेक्ट करती है वापस केस, उसमें यूएनएचसीआर कार्ड नहीं दे रहा है, रिजेक्ट कर रहा है। और जिनके पास कार्ड है फिफ्टीन ईयर्स, पंद्रह साल में उनको बिठाया, यहाँ पे इंडियन के पास काम नहीं है, हम अफ़गानियों, आम अफ़गानी के पास तो बिल्कुल नहीं है। जो हमारे इनकम था, हम Afghanistan से पेशन आ रहा था, हम ट्रांसलेट करती हॉस्पिटल थोड़ा जा, लेकर जाती थी, उसके वो हमारा इनकम थोड़ा बन रहा था। जो हमारे घर है Afghanistan वो किराए पे थी, जो इनकम आने वाली थी वो सब बंद हो चुकी है, बंद हो चुकी है। अगर वो हमें अब Taliban नहीं मारेगा यहाँ पे बिना काम बिना कुछ का बुक, मतलब बच्चों है हमारे पास, छोटे छोटे बच्चे हैं, उनकी पढ़ाई के लिए उनकी स्कूल और ये सब सब प्रॉब्लम है हम सब। इस वजह से हम एक करते हैं या Canada एम्बेसी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप नज़र डाल दो Afghan refugee India में, Delhi में कि, कितने रिफ्यूजी अफ़गान है, पाँच साल छः साल अफ़गानी आई है, केस डाला हुआ है, पाँच छः साल के बाद रिजेक्ट कर रहे हैं, वो कहाँ जाएगा, उनका कोई फ्यूचर नहीं है।
कितने लोग आप जैसे Afghan refugee हैं, अगर हम Delhi की बात करें या पूरे देश का, अगर आप भारत का बता सकें तो कितनी फैमिलीज, कितने लोग हैं और आप लोग Canada से क्या चाहते हैं, Canada एम्बेसी से क्या चाहते हैं?
सर एक्चुअली बहुत सारा रिफ्यूजी यहाँ पे है, seven thousand eight thousand refugee India में रह रहे हैं। और ये जो यूएन ऑफिस है ये कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है, कोई हेल्प नहीं कर रहा है, ना तो एजुकेशन है ना पढ़ लिखा मतलब काम है। बहुत मुश्किल से हम यहाँ रह रहे हैं। Afghanistan का सिचुएशन आप देख रहे हो कितने बुरे हालत में है, ना हम इस साथ ना इस साइड जा सकते हैं ना उस साइड, हम बीच में रुके हुए हैं। एटलीस्ट हम रिक्वेस्ट करना चाहते हैं Canada एम्बेसी से कि हमें सपोर्ट कर ले, उन लेडीज़ को सपोर्ट कर ले कि उनका कोई है नहीं यहाँ पे। हमारा सिर्फ एक होप Canada एम्बेसी है बस। ये ऑफिस तो कोई काम का नहीं है, तेरह पंद्रह साल लोगों का बर्बाद कर दिया है। यहाँ पे हमारा कोई फ्यूचर नहीं है सर।
डिमांड क्या है Canada एम्बेसी से? डिमांड क्या है?
वीज़ा, सिर्फ रिफ्यूजी वीज़ा हमें दे दे और हमें सपोर्ट कर ले, हमारे केस हमारा केस पढ़ ले।
रिसेटलमेंट हम चाहिए, हमें रिसेटलमेंट चाहिए।
हमें Afghanistan में Taliban से कितनी प्रॉब्लम हमसे करके यहाँ आ चुके हैं, अब इससे ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं?
अब आप लोग हिंदुस्तान से Canada जाना चाहते हैं, तो हिंदुस्तान में क्या समस्या है जो Canada में आपको लगता है कि नहीं होगी?
हाँ जी सर। हिंदुस्तान में हमें कोई समस्या नहीं है, यहाँ पे हमारे पास काम नहीं है, एजुकेशन नहीं है बच्चों के लिए। हम बहुत मुश्किल से घर का किराया जोड़ के मकान मालिक को देते हैं। जो हम अपने घर वगैरह Kabul में रेंट में देते थे वो हमें बेचते थे, वो सब Taliban ने अरेस्ट कर लिया, अंडर अरेस्ट उनके हो चुके हैं। हमारे पूरे फैमिलीज़ वहाँ पे बर्बाद हो चुके हैं, मर गए। हम यहाँ पे अब किसके सहारे जिएंगे?
किसके इनकम पे
तो कोई आपसे मिले हैं Canada Embassy में किसी से मुलाकात हुई आप लोगों आप बस वॉइस रेज करने के लिए आए?
जी बिल्कुल नहीं, किसी से मुलाकात नहीं हुई। वॉइस रेज के लिए आए हैं कि सिर्फ रिक्वेस्ट के लिए कि एटलीस्ट हमें सपोर्ट कर ले।
रिक्वेस्ट करने के लिए।
हम उन फैमिली में से है जो काफ़ी साल हमारा यहाँ बर्बाद हो चुका है।
बुजुर्ग महिला हैं एक, आप कितने सालों से रह रही हैं Delhi में और आप, आपको क्या समस्या है?
जी, दस साल से India में रहती हूँ। मेरे बच्चे छोटे छोटे थे जब मैं India में आए, एक साल के, दो साल के, चार, ग्यारह, दस, ग्यारह साल के। ये दस साल वो सब जवान हो गए, ना कोई इन लोगों ने एजुकेशन कर सके क्योंकि मजबूर थे कि काम करें और घर को चलाएं, तो पढ़ाई कुछ भी नहीं कर सके। और आपको पता है आजकल के ज़माने में एजुकेशन सबसे फर्स्ट माना जाता है। जब जिस यंग बच्चा जो, जो दस बारह साल के बच्चा है, जब वो एजुकेशन ना करे तो क्या उनके लाइफ क्या होगा आज और फ्यूचर। और बेसिक लाइफ, बेसिक ज़रूरी जो ज़रूरी
India में उन लोगों को एजुकेशन नहीं मिल पा रहा है?
देखिए, जब फाइनेंशियल के प्रॉब्लम हो तो हम पढ़ा सकते हैं। आप ये बस आप, मैं आपको एक सेंटेंस में बताती हूँ, हमें सबको फाइनेंशियल के प्रॉब्लम है, हम कैसे कर सकते हैं अपने
Canada, Canada में क्या, Canada से क्या होप है आपको?
Canada से तब से ट्रूडो सर ने थर्टीन अगस्त को एक इमिग्रेशन नया अफगानियों के लिए उन्होंने ऐलान कर दिया। तब से एक उम्मीद हमारे दिल में जाग गया कि ट्रूडो सर ने हमें हमें एहसास किया, हमें महसूस किया कि हम Afghanistan से Taliban के वजह से हमें प्रॉब्लम हुआ है, हम इधर आए हैं। और कुछ जो अफ़गान, Afghanistan में Taliban के थ्रू से उनको प्रॉब्लम होते हैं, उन सब के लिए उन्होंने एक फीलिंग अपना दिखा दिया कि मैं उन ट्वेंटी थाउजेंड refugees को मांगना चाहता हूँ। तो इसीलिए इसी होप से हम आए कि हम भी उसी तालिबानी मौत खाते हुए अफ़गान हैं जो India में हमारे दस दस पंद्रह पंद्रह सात साल आठ साल दस साल पंद्रह सोलह साल हमारा इधर ऐसे यानी एक आपको कैसे बताऊँ, एक कोई पता नहीं, ना आगे पता है ना हमारे पीछे पता है। पहले तो चलो Afghanistan कुछ ना कुछ तो हो जाएगा, एक ना एक दिन हम Afghanistan जाएंगे या हमें बाहर भेजा जाएगा, तो इस उम्मीद में हम रह रहे थे। अभी तो वो उम्मीद भी ख़त्म हो गई। आपके सामने है Afghanistan के हालात के, सिर्फ उधर खून है, मौत है और कुछ भी नहीं है। और हम इधर इधर इसलिए नहीं रह सकते, हम India के लोगों से बहुत बहुत शुक्रिया करते कि हमें इधर जगह दी है, हमसे प्यार करते हैं, हम इनके बीच में रह रहे हैं, बड़ी प्यार से रह रहे हैं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम अपने बच्चों को अच्छी लाइफ दे सकें India में, हमें ज़रूरत नहीं है कि रिक्वेस्ट कर रहे हैं। हमें इसलिए रिक्वेस्ट करना पड़ता है गवर्नमेंट, Canada के गवर्नमेंट में कि एक फर्स्ट गवर्नमेंट है, सारी दुनिया में बड़ा गवर्नमेंट है, तो वो हमें सपोर्ट कर सकते हैं, हमें हमारे बच्चों को एजुकेशन दे सकते हैं, हमारे बच्चों के आज और फ्यूचर दे सकते हैं। इसलिए हम आए कि रिक्वेस्ट करते ट्रूडो सर से कि प्लीज़ हमारे बच्चों के लिए कुछ कर दे, प्लीज़ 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 हमारे बच्चों के लिए। हमारे बच्चे का लाइफ खत्म हो गई, ना पढ़ सके ना लिख सके ना खाना पीना ना फ्रूट, सब डिप्रेशन में, सब डिप्रेशन में। मेरे बड़ा बेटा अपना हाथ काट लिया था कुछ टाइम पहले, क्योंकि हम ना घर के किराया दे सकते, ना खाना पीना ना कुछ। वो डिप्रेशन से बड़ा लड़का मेरे 25 इयर्स बच्चे के, मैं अपना डिप्रेशन में आकर के हाथ काट। जब कोई उम्मीद कहीं से आ जाते तो हमें खुश हो, खुशी होते हैं अपने बच्चों के आज और फ्यूचर के लिए। हम बाकी उधर जाते, इसलिए हम बाकी इधर आए। हमें कोई और ना प्रोटेस्ट ना कुछ, सिर्फ एक रिक्वेस्ट है हमें India के गवर्नमेंट से और
क्यों, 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 क्या, क्या कहना चाहेंगे आप भारत सरकार से, क्या कहना चाहेंगे?
आप भारत सरकार से ये करना है। अब ये प्रोसीजर तो ये प्रॉब्लम नया Afghanistan में शुरू हुआ है, जो Taliban आया हमारे लिए बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर दिया। लेकिन इससे पहले भी आपको पता है दो, दो साल से लॉकडाउन है, जितने मुहाजिर अफगानी हिंदू लोग सरदार लोग उनके साथ रोशन के हेल्प किया। अभी घर का किराया नहीं, जब मालिक आती तो घर के किराया मांग रही, वो भी कह रही मैं घर अपने किराया पे दिया, एक महीने दो महीने तीन महीने कितने वेट करूँ, वो भी घर के किराया मांग रही ना, उसके इनकमिंग यही घर के। हमारी प्रॉब्लम एक
तो आप लोग इकोनॉमिक इश्यूज की वजह से Canada जाना चाहते हैं।
हाँ, वो एक हमारी एक ही प्रॉब्लम नहीं है, हर फैमिली का अलग प्रॉब्लम है। जैसे इन मैडम का बच-, बच्चा है ना, अब जब लवान, जवान लड़का है उसके पास काम नहीं है, ठीक है वो काम करती, काम ही नहीं है, कहाँ काम करे, क्या काम करे, काम ही नहीं है।
Canada जाने के लिए भारत सरकार से भी आप लोग कोई मदद चाहते हैं? Canada सरकार से तो मदद चाहते हैं, क्या चाहते हैं भारत सरकार भी कुछ?
आए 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 हाँ जी।
हाँ जी, अब भारत सरकार से हम लोग ये चाहते हैं कि हमारी रिक्वेस्ट है भारत सरकार से जो हमारे यूएनएचसीआर के ऑफिस से थोड़ा सा बर्ताव अच्छा करे कि क्यों हम लोगों को यहाँ बिठाया है कितनी साल से। मैं खुद एक जवान औरत हूँ, मेरे छोटे छोटे दो बच्चे हैं, मैं बिना हस्बैंड हूँ, मेरे कोई हेल्प नहीं कर रही है। और मेरी फैमिली Afghanistan में जो ये हालत तो बोल दिया ये सिस्टर ने और वो सिस्टर ने तो बोल दिया, सभी का वही प्रॉब्लम है जो वहाँ से हमको इधर भेज रही है, हम लोग खाते हैं। लेकिन यही प्रॉब्लम है जो मेरे को यूएनएचसीआर बोलती है तुमको पाँच साल के बाद पाँच साल से बाद मेरे को रिजेक्ट किया है, बोला है कि तुम्हारी कोई प्रॉब्लम नहीं, तू जा सकती है Afghanistan वापस।
वापस।
मैं कैसे जा सकती हूँ Afghanistan? मैं एक लेडीज़ हूँ, मैं यहाँ पार्लर में छः हज़ार का काम करती हूँ, छः हज़ार अभी तुम्हारे सामने मेरे मकान मालिक फ़ोन किया है कि तुम घर पर हो, किराया दे दो। मतलब मेरे पास नहीं होगा, मैं अपने आप को भेज दूँ क्या यहाँ, या अपने बच्चों को भेज दूँ? हम लोग गवर्नमेंट से यही रिक्वेस्ट करते हैं कि गवर्नमेंट इन पर थोड़ा सा डिप्रेशन डाल दो, हमको हेल्प चाहिए हमारी ज़रूरत पूरी करने के लिए। क्या यहाँ हमको इतना साल में यहाँ रुका है किस वजह से?
ठीक है, आप कुछ आखिरी में कहना
अब आखिरी में ये कहना है कि Canada एम्बेसी ने, Canada कंट्री में वो उन्होंने एक ऐड किया है कि जो महाजर दस साल से ज़्यादा India में रहती है या जो महाजर यहाँ पे जो India में कई कंट्री में, उसको हम एक्सेप्ट करते हैं। हमें पता नहीं कि हमें क्यों एक्सेप्ट नहीं करते। हम तो मुझे ग्यारह साल हो गए मैं India में रहती हूँ, मेरी क्यों क्यों केस क्यों Canada तक नहीं पहुँचाएंगे? ये जब सब लोग इतना कहता हुआ, ये दस साल से ऊपर है यहाँ पे रहती है, इस वजह से हमें कहता हो गया। जो ये हमारे आके उन्होंने बताया ना कि करवाना है तो क्यों नहीं होता? दो साल से हम वेट कर रही है, तो इस वजह से हम यहाँ पे आज इकट्ठा हुआ है।
ठीक है, तो ये वो Afghan refugee हैं जो Delhi में रह रहे हैं और इनकी जो समस्या है वो आपने सुनी। फूट फूट कर रो रहे हैं और कह रहे हैं कि समस्याओं का अंत नहीं है, अब वापस तो Afghanistan नहीं जा सकते क्योंकि एक बार फिर वहां पर Taliban का कब्जा हो गया है और हिंदुस्तान में भी इन्हें तमाम दिक्कतें हो रही हैं। ऐसे में ये लोग Canada जाना चाहते हैं और उसके वीज़ा के मांग के लिए Canada एम्बेसी के बाहर ये लोग इकट्ठे हुए हैं और अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। कैमरा पर्सन मोहित कासले के साथ जैनेन्द्र, ABP News, Delhi.
ABP News आपको रखे आगे।